पेंटॉप हिल पुलिस ने सुम्बार रात एक 35 वर्षिय व्यक्ति को एक कथित वीडियो में पार्किंग विवाद के दौरान एक एर गन लहराते हुए और एक व्यक्ति को धमकाते हुए देखे जाने के बाद गिरफतार किया। इंटर्नेट पर जो विडियो सामने आया है, उसमें आरोपी को एक विवाद के बीच एक एर गन लहराते हुए दिखाया गया है, जो एक सड़क पर उसके और एक अन्यव्यक्ति के बीच शारिरिक विवाद में बदल गया। वीडियो में देखा जा सकता है कि आरोपी हाथ में एयरगन लिए दूसरे शक्स पर फाइरिंग कर रहा है। उसके साथ आई एक महिला ने मारपीट के दौरान उसे रोकने की कोशिश की लेकिन उसने पीडिता को गाली देना जारी रखा और उसके साथ और मारपीट करने की कोशिश की। गिरफतार आरोपी की पहचान नितिन अरोडा के रूप में हुई है और पुलिस ने उसके पास से एयरगन जब्द की है नितिन एक इवेंट मैनेज्मेंट कंपनी में काम करते हैं. आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और आरोपी के खिलाफ भारतिय दंड संहिता की धारा 324, 504 और 506 गुतिय के तहट मामला दर्स किया गया है अजैंद के खिलाफ दिलाफ दर्स कि पार आरोपी के खिलाफ भार आरोपी के खिलाफ तो कि अगला है